जहें दोस्तों बंदे मातर हमारे देश में कुछ एक राजनेता हैं जो ये बात बोलते बोलते ठकते नहीं है कि वह ये हमारे देश में डेमोक्रेसी का कतल हो रहा है अगर मैं आपको बताओं कि डेमोक्रेसी जहां नहीं होती है वहां क्या होता है तो मेरे हिसाब से आपको जितने भी मुडिगीश के देश है जहां पर भी समय अंस्टेबल हालात बन रहे हैं आपको उन सभी की तरफ एक बार ध्यान से जरूर देखना चाहिए वहां पर इस समय चीज़ चल रही ही वो यह बात बताने के लिए काफी है कि किस तони की से एक देश में माहोल को पिकाड़ा जा सकता है अगर वहां पर डेमोक्रेसी नहीं होती है वहांपर जिस तरे जिस तरी तरी के से आवी तालिबान ने लड़कियों के इंडे पर दे पर सा हैं तरह जान लेते हैं इस वीडियो बॉलिवूड अबिनिता शारुक खान के 57 जनम दिन के मौके पर उनकी अपकमिंग फिल्म पठान का टीजर रिलीज किया गया है फिल्म के टीजर की शुरुआत होती है क्या जानते हो पठान के बारे में तीन साल से कोई खबर नहीं है अंत में शारुक कहते हैं अपनी कुर्ची की पिटी बाल लो मौसम बिगड़ने वाला है हाला कि फिल्म का टीजर दर्शकों के गले उतर नहीं रहा सोशल मीडिया पर पठान को लेकर जहाएं एक तरफ लोग तारिफ हो के पुल बांग रहे हैं तो यह दूसरी तरफ बॉय अब एक और यूजर जिसका की नाम पॉलिटिक्स में पीजडी है उसने लिखा कि अफट्वी सेवन येर ओल्ड स्टिल वांटिंग टू प्ले हीरो भाई हीरो का दादा है तू अब कितना डिजिटल रीमिक्स कर लो बुढड़ा हो गया है पठान इसके उपर एक और इसके लिखा कि लिखा कि लास येचार फिल्म वाउज शम्शेरा वाउज शेमलेसली एंटी हिंदू इट वाउज शूपर फ्लॉप एंड नेक्स इस रिलीजिंग पठान दरसल शम्शेरा में इस तरीके शुद्र रिसिंग के किरदार को दिखाए गया था उसके बाद मू किसको बचाए जा रहा है दरसल यहां पर पठान को सदार तादन ने डारेक्ट किया है और अधित चोप्रान प्रड्यूस किया है यह फिल्म अकले साल जनवरी में हिंदी तमिल तेलगू भाशा में रिलीज होगी इसमें शारुक और जॉन अब्रांग की जबरदस फाइट कि कुछ ना कुछ खीजतान की बहारी निकाले रहा पड़ता है लेकिन यहां पर टीजर फिर भी काफ़ेगे ठीक ठाक की दिखाई पढर रहा है लेकिन जो लोम यांपर बॉइक्ट की बात करणा तक पुछ्ण जरूरी कि कहीं न कहीं Sem触ी करना दूल जबर घंकी तो आवा झाल झाल